नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। जब एक राज्य में तीन मंत्री, वहाँ का सीएम जेल में हो, एक और स्टेट में झारखंड कहते हैं जिसे, वहाँ का सीएम आज की तारीख में वो पूर्व हो गए हैं, वहाँ का सीएम जेल में हो। ऐसे में Lalu Yadav के अपराध की बात करनी तो आप यही कहेंगे ना, लो एक और सीएम आ गया अपराधी बनकर सामने। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। Lalu Yadav की जितनी लंबी जुबान है ना, उससे भी लंबी लिस्ट है उनके अपराधों की। वो कोई छोटे-मोटे अपराधी नहीं है। इस समय उनके हेल्थ इश्यू के कारण वो आ, बाहर है जमानत पर, और उनको अपनी जुबान के इस्तेमाल पर भी बताया गया था कि आपको राजनीति में नहीं जाना है, कोई टीका टिप्पणी नहीं करनी है, लेकिन कौन बाज आता है। मैं बात करती हूँ कि आज अचानक से लालू की बात कैसे सामने आ रही है। तो लालू की बात इसलिए सामने आ रही है कि वो लंबे समय से एक मामले में फरार हैं और उसमें उनके खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट इशू हो गया है। लंबी जुबान की बात इसलिए की क्योंकि पूरा परिवार अपराध में लिप्त है। मतलब उनकी बेटियां, उनके बेटे, उनकी पत्नी राबड़ी, आ, राबड़ी की भी बड़ी चर्चा हो रही है आजकल, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जब जुबान चलती है ना उनकी, तो इतनी लंबी चलती है कि अंदाज से भी आगे। अभी कुछ दिन पहले की ही बात है, आ, क्योंकि उनका परिवार बहुत बड़ा है, ईश्वर ने उन पे बड़ी कृपा की है और एक कृपा के साथ ही उन्होंने अपने पूरे परिवार पे अपने राजनीति की भी पूरी कृपा बना दी है। तो परिवारवाद की बात होती थी अक्सर हर मंच से, हर दल की ओर से। तो इनको जब मंच मिला, जब इनको माइक मिला, आपको याद होगा पिछले दिनों इंडी अलायंस की एक सभा हुई थी, उसमें इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि परिवारवाद की बात करते हैं लेकिन अपने परिवार का कहीं पता नहीं। और उन्होंने, I mean Lalu Yadav ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के परिवार के लिए सवाल उठाया था।
और आज आज देखिए कि सोशल मीडिया पर क्या और जहां वो जाते हैं, पूरा राष्ट्र उनका परिवार बना हुआ है। और लालू की बदजुबानी की ये पहली घटना नहीं है। इन्हें तो महिलाओं का सम्मान भी नहीं करना आता है। आपको याद होगा एक लंबा अरसा गुजर गया है। ये बात मुझे इसलिए याद आ गई क्योंकि हेमा मालिनी पे एक भद्दी टिप्पणी किसी ने की थी अभी हाल ही में, तो उसके साथ Lalu Yadav का भी जिक्र हो रहा था। Lalu Yadav ने भी हेमा मालिनी के लिए अभद्र टिप्पणी की थी। तो इनको, ऐसे पुरुषों को, आई मीन, अब तो लालू मतलब कहिए कि हो तो गए हैं बुजुर्ग, लेकिन बुजुर्गियत जो है उनको कहीं छू भी नहीं रही है। मतलब उनका मेंटल जो है वो बुजुर्गों वाला नहीं है। कभी आइसक्रीम खा रहे होते हैं, कभी बैडमिंटन खेल रहे होते हैं। मतलब डॉक्टर ने उनको आराम करने के लिए उनके हेल्थ इश्यू को देखते हुए उन्हें जमानत दी हुई है, लेकिन वो बाहर निकल के क्या कर रहे हैं देखिए, मतलब किस किस तरह उन्होंने खास तौर पे ये कहा था कि आप राजनीति में हिस्सा नहीं लेंगे। और अब ये क्या कहें, मतलब ये तो दिखता ही है सबको ना, जिन लोगों ने उनको जमानत दी एंड उनको डू एंड डोंट्स बताए और उनका पालन नहीं करते हैं, राजनीति कर रहे हैं। जितनी इंडिया अलायंस की मीटिंग्स हुई, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सब में उन्होंने सहभागिता की। अब मतलब Lalu Yadav की बात कर रही हूँ तो संजय सिंह की भी मुझे ध्यान आ रही है। आ, उन्होंने उनको भी डू एंड डोंट्स बताए गए थे आ, कोर्ट की तरफ से कि आपको ed और शराब घोटाले के मामले में कोई बात, कोई टिप्पणी नहीं करनी है। लेकिन अब आते ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें सबसे पहले मुद्दा ही उन्होंने ये छेड़ दिया। मतलब ed पर बात की, शराब घोटाले पे बात की, प्लस उन्होंने कई लोगों को आरोपी भी बना दिया। खैर संजय की बात नहीं कर रही हूं मैं, मैं फिर से Lalu Yadav पे आती हूँ। तो Lalu Yadav की मुश्किलें जो है ना बहुत बढ़ने वाली हैं। लोकसभा चुनाव प्रचार के बीच बिहार के Lalu Yadav पूर्व सीएम और आरजेडी के सुप्रीमो भी है वो, उनकी मुश्किलें अब बहुत बढ़ने वाली हैं। अब बात समझ लीजिए कि क्यों उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। मध्य प्रदेश में ग्वालियर की एमपी एमएलए कोर्ट ने करीब मतलब 30 साल पहले, 3 दशक पहले एक पुराने आर्म्स एक्ट के मामले में गिरफ्तारी का वारंट जारी किया है। ये मामला उन्नीस सौ पचानवे और सतानवे में का है ये, और आर्म्स फॉर्म 16 के तहत हथियारों की सप्लाई से जुड़ा हुआ है। देखिए कितना गंभीर मामला है। और इस फॉर्म के आधार पर हथियारों के लिए आवेदन करने वाले लोगों को सरकार की ओर से आर्म्स दिया जाता है। पुलिस ने इस मामले की जांच करते हुए Lalu Yadav के नाम की तस्दीक की है। अब पुलिस ने काफ़ी खोजबीन करने के बाद, मतलब पूरा इन्वेस्टिगेशन किया, पूरी research की, you know मतलब मुख्यमंत्री चाहे वो पूर्व हैं, लेकिन मुख्यमंत्री तो रहे हैं ना, रेल मंत्री भी रहे हैं, बहुत कुछ रहे हैं वो। वो बात अलग है कि आज उनकी फेहरिस्त जो है बहुत लंबी है। तो पुलिस ने मतलब पूरी सावधानी बरती और काफ़ी इन्वेस्टिगेशन किया, उसके बाद Lalu Yadav को आरोपी बनाया है। इस मामले में लालू प्रसाद यादव समेत तेईस आरोपी नामजद हैं और इनमें से कई के खिलाफ ट्रायल की शुरुआत भी हो गई है, जबकि इनमें दो आरोपी अब इस दुनिया में नहीं है। और जो मतलब खबरें आ रही हैं उसके अनुसार ये फर्जीवाड़ा अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से लेकर के उन्नीस सौ सत्तानवे तक किया गया। इस अवधि के बीच तीन फर्म से कारतूस की खरीद की गई। इस मामले में कोर्ट ने Lalu Yadav के लिए कोर्ट में पेश होने का नोटिस जारी किया था, अब लेकिन वो पेश ही नहीं हुए उसमें। अच्छा, मतलब कई लोग इतने निडर हैं और वो अपने फैमिली में बैठ कर के कहते हैं कि हम तो बड़े बहादुर हैं, हम किसी कोर्ट को नहीं समझते। यही तो किया ना केजरीवाल ने भी। ये केजरीवाल संजय सिंह के आ, मैं जिक्र इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये बिल्कुल ताज़ा मामले हैं और सबको याद रहने चाहिए, इसलिए कि सबको कानून की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो बात हो रही थी Lalu Yadav की, अब वो पेश नहीं हुए जब उन्होंने नोटिस गया और इसके बाद कोर्ट ने बिहार के पूर्व सीएम के खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट जारी कर दिया। पुलिस ने इस मामले की जांच करते हुए उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक आरोप पत्र दाखिल किया था। उन्नीस सौ अट्ठानवे में यह मामला ग्वालियर एमपी एमएलए कोर्ट में आ गया था और पिछले कुछ सालों से ये मामला ठंडे बस्ते में चला गया था। लेकिन अब कोर्ट ने पूर्व सीएम के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी करते हुए आरजेडी सुप्रीमो के सामने एक नई मुश्किल खड़ी कर दी है। वैसे ऐसा नहीं है कि वो कभी जेल ना गए हों या उन्होंने कभी कोर्ट कचहरी ना देखी हो। Lalu Yadav पहली बार चारा घोटाला में लेकर के बड़ी सुर्खियों में आए थे, ठीक ऐसे ही केजरीवाल की तरह। बार बार केजरीवाल का नाम आता है क्योंकि केजरीवाल ने भी ऐसे ही काम किए हुए हैं। तो कोर्ट ने इस मामले में आरजेडी सुप्रीमो को 3 अक्टूबर 2013 में पहली बार सजा सुनाई थी और इस मामले में Lalu Yadav को 5 साल की कैद और 25 लाख रुपए के जुर्माने की सजा हुई थी। अब पैसा तो उन्होंने बहुत कमा रखा है, 25 की बजाय इन्हें इनसे 50 लाख भी मांग लिए जाते तो इनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं थी। सजा के बाद Lalu Yadav 2 महीने के लिए रांची की बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में रहे। हालांकि बाद में supremecourt से जमानत मिलने के बाद वो बाहर आ गए थे। अब उनके खिलाफ कई सारे मामले हैं, लेकिन मैंने बोला ना कि उनकी जितनी लंबी जुबान है उससे भी लंबी उनकी लिस्ट है अपराधों की। इसके बाद देवघर ट्रेजरी में फंसे Lalu Yadav को कोर्ट ने 3.5 साल की सजा सुनाई। 23 जनवरी 2018 में चाईबासा ट्रेजरी से 33 करोड़ की अवैध निकासी के मामले में तीसरी बार 5 साल की सजा हुई उन-, उनको। और इसके बाद दुमका की ट्रेजरी, मतलब हर बार इनका ट्रेजरी पर ही हमला होता था। ट्रेजरी समझते हैं ना, सारा पैसा वहीं होता है। दुमका ट्रेजरी से 3 करोड़, करीब सवा तीन करोड़ की अवैध निकासी की इन्होंने और 15 मार्च 2018 को कोर्ट ने चौथी बार इन्हें 7 साल की सजा सुनाई। डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी के मामले में अगेन उनको 21 फरवरी 2022 को पांचवी बार सजा सुनाई गई। इसमें कोर्ट ने Lalu Yadav को 5 साल की जेल और 60 लाख रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई थी। अब उसके बाद इन्होंने अपने हेल्थ का इशू बताया, इनकी बेटी ने सिंगापुर में इनको अपनी किडनी दी, तमाम सारी प्रॉब्लम्स हैं इनके साथ, शुगर है, बीपी है, एंड उस ग्राउंड को देखते हुए कोर्ट ने इनको बेल जमानत दी, जमानत पर है और साथ में इन्हें ये कहा कि आप किसी भी, मतलब इन्हें भी डू एंड डोंट्स बताए गए थे कि आप ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे और राजनीति नहीं करेंगे। एंड मतलब 2-3 दिन के बाद ही इनका एक फोटो वायरल होता है, उसमें ये आइसक्रीम खा रहे थे अपनी बेटी के साथ।
अब उसके बाद एक दिन इन्होंने फ़ोटो अपना डाला बैडमिंटन खेलते हुए, तो उस पे सवाल ये नहीं था कि ये खेल क्यों रहे हैं या ये आइसक्रीम क्यों खा रहे हैं। भाई जो आइसक्रीम खाएगा गला उसका ख़राब होगा, लेकिन सवाल ये है कि आपने हेल्थ इश्यूज़ पे ज़मानत ली हुई है, तो फिर आप अपने स्वास्थ्य का खुद ख्याल रखिए, खुद क्यों दुश्मन हो रहे हैं अपने। और जो सबसे बड़ी बात इन्हें कोर्ट ने कही थी कि आप राजनीति नहीं करेंगे। अब जब से इंडिया अलायंस बना, इंडिया अलायंस में उस समय नीतीश बाबू खसम खास थे और उनकी लटकन ये थे Lalu Yadav, जहां वो जाएं वहां Lalu Yadav भी जाएं। मतलब पटना में रैली हुई तो उन, इन्होंने खास तौर पे एक लाइन बोली कि अब हम बिल्कुल स्वस्थ हैं और हम राजनीति कर सकते हैं। अब आप देखिए, एक्शन तो उसी समय होना चाहिए था कोर्ट का कि आपको राजनीति के लिए मना किया है, आप फिर भी राजनीति कर रहे हैं। खैर कोई बात नहीं। अब जब इन ऐसे ही एग्जाम्पल सेट होते हैं ना, यही वजह है ना आज इसीलिए संजय सिंह को भी जो जो डू एंड डोंट्स बताए गए थे, उन्होंने उसको इग्नोर किया और उनकी नज़र में उन्होंने एक धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, जिसमें उनके अनुसार उन्होंने सारे खुलासे कर दिए। लेकिन कोर्ट ने उन्हें कहा था कि आप शराब घोटाले को लेकर के और ed को लेकर के कोई comment नहीं करेंगे। अब हो सकता है कि एक आध दिन में मैं आपको ये बात, ये अपडेट आपको करूं कि उनकी जमानत जो है कैंसिल हो गई है। खैर जब वो होगी तो आपको ज़रूर बताऊंगी। फिलहाल मैं लालू की बात कर रही हूँ। तो Lalu Yadav के खिलाफ गैर जमानती वारंट हो चुका है और चुनाव का समय है, आप देखिए क्या मतलब वो नाटक करेंगे इसके लिए। लेकिन मतलब इनको राजनीति में अगर ये नज़र नहीं आते, घर में अपना स्वास्थ्य लाभ ले रहे होते तो शायद से इन्हें ये दिन नहीं देखना पड़ता। मतलब आदमी जब नज़र में होता है तो उस नज़र में फिर उसके अपराध भी नज़र में होते हैं ना। तो मुझे लगता है कि लालू के साथ यही हुआ है। तो आपने ये मेरा पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एंड अभी तक अगर आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए। मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो बेल आइकन रहता है ना नीचे, उसको आप ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे सभी कंटेंट आप तक सबसे पहले पहुंचे और वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस पे आप अपनी टिप्पणी ज़रूर कीजिएगा। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा, अपना वीकेंड एंजॉय कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।